नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रंजीत और स्वागत है आप सभी का RKJ civil pathshala YouTube channel पर। दोस्तों, आज के the hindu newspaper का हम एनालिसिस करेंगे। तो अभी देखा जाए तो मैं कंटिन्यू newspaper नहीं अपलोड कर पा रहा हूं या फिर मैं टाइम में अपलोड नहीं कर पा रहा हूं, थोड़ा सा बिजी था शेड्यूल। अभी अभी मैं कोशिश करूंगा कि कंटिन्यू अपना newspaper रहे, वो भी टाइम पे रहे। तो आज का जो the hindu का newspaper देखा जाएगा, इसके अंतर्गत हम दो बड़े-बड़े आर्टिकल्स को कवर करने वाले हैं। पहले नंबर का आर्टिकल जो हम देखने वाले हैं, ये जो मेंटल इलनेस है, इसके अलावा जो होमलेस पीपल हैं उनकी यहाँ पर चर्चा करी जाएगी। बहुत ही कहना चाहिए महत्वपूर्ण ये आर्टिकल है, क्योंकि इस प्रकार के जो आर्टिकल्स होते हैं ना, बहुत कम लिखे जाते हैं। और आज का समय तो ऐसा हो गया है ना कि हमारी जो आंखें हैं देख देख कर कहना चाहिए हमें ये सारी चीज़ें नॉर्मल लगती हैं, लेकिन एक दिन, बस एक दिन आप उनके साथ समय बिता करके देखेंगे या मैं बिता करके देखूंगा ना, तो मुझे असलियत पता चल जाएगी कि ये लोग क्या चीज को फील करते हैं। तो क्या चीज को ये फील कर रहे हैं, क्या इनके मन में चल रहा है, कैसे करके हम इनकी सेवा कर सकते हैं, इनके लिए जो प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं उनमें कौन-कौन सी कमियां हैं। तो जो होमलेस लोग हैं, जिनका कोई घर नहीं है, घर छोड़ छाड़ के आ गए हैं, मेंटल हो गए हैं, लोगों ने बहुत इलाज करवाया, इलाज से वो लोग ठीक ही नहीं हो रहे हैं और घर से निकल गए हैं। अब क्या करेंगे, कौन इनकी देखरेख करेगा, कहाँ इनको भेजा जाएगा, क्वेश्चन ये खड़ा हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट वाला जो आर्टिकल हम देखने वाले हैं, अभी पूजा खेड़कर का, अ, केस बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है, ठीक है। अ, पार्टिकुलरली रिजर्वेशन का गलत फायदा उठाया जाता है, विकलांग सर्टिफिकेट फर्जी बनवा करके आप जॉब हासिल कर लेते हैं। तो यहाँ पर राइटर का कहना है, देखिए ऐसा नहीं है कि रिजर्वेशन खत्म कर देने से समस्याएं खत्म हो जाएंगी, क्योंकि रिजर्वेशन तो आज के समय में जनरल को भी दे दिया जा रहा है, सबको लगभग लगभग बराबर थोड़ा थोड़ा प्रसाद मिल ही जा रहा है। राइटर का कहना है कि UPSC के लिए जो पार्टिकुलरली रिजर्वेशन की पॉलिसी है, सर्टिफिकेशन जो प्रोवाइड किया जा रहा है रिजर्वेशन का, उसमें हमें सुधार करने की ज़रूरत है। तो जो इंडियन सिस्टम है जिसके अंतर्गत सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करे जाते हैं, उसमें कहीं ना कहीं लूप होल्स हैं जिनको हमें ठीक करने की ज़रूरत है। तो ये दो बड़े-बड़े आर्टिकल। तो आइए दोस्तों देखते हैं इस आर्टिकल्स को जो कि बात करता है मेंटल इलनेस वाले लोग जो कि होमलेस हैं। इसका मतलब ये हो गया है या तो इन्होंने अपनी स्वेच्छा से घर छोड़ दिया है या तो फिर मजबूरी में घर इन्होंने छोड़ा है।
कभी-कभी ऐसी कंडीशन भी हो जाती है, यदि हम गांव देहात की बात करें, गरीब लोगों की बात करें, तो क्या होता है, गांव वाले पैसा लगा लगा के थक जाते हैं या फिर उनके पास में पैसा रहता नहीं है। अब किसी किसी का माइंड जो है धीरे धीरे डिस्टर्ब होना चालू होता है और इसके बाद आप देखेंगे वो बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है। हमारे यहाँ खुद फैमिली की यदि हम बात करें तो जो बड़ी मम्मी की लड़की हैं, तो बड़ी मम्मी की लड़की का शुरू शुरू में तो कहना चाहिए ऐसे ही उनको जस्ट डांट दिया जाता था कि ऐसा क्यों कर रही है। धीरे धीरे करके जब हम लोगों ने देखा ना तो उनके जो माइंड का डिस्टरबेंस है ना वो बढ़ते गया बढ़ते गया। उसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं कि भाई ऐसी कंडीशन में वो आखिर हैं क्यों। जैसे कि जब उनकी शादी हुई थी ना तो पहली शादी उनकी टूट गई, उनकी एक छोटी सी बेटी भी थी, तो पहली शादी टूटी, हो सकता है और भी ज़्यादा टेंशन बढ़ गई। इसके बाद में जब उनको सेकंड शादी करी गई, शादी नहीं मतलब इस प्रकार से बोलना चाहिए, गांव देहात में उसको बैठालना बोलते हैं। अब सेकंड नंबर में जब उनको बैठाला गया था तो जिनके साथ में शादी हुई थी ना, जीजा जी की एज बहुत ज़्यादा थी, लेकिन फिर भी क्या करेंगे, किस्मत की बात है, दे दिए। इसके बाद ये देखते हैं कि उनका एक बेटा होता है। अब बेटा हो गया, बेटा होने के बाद देखते हैं उनके सेकंड वाले जो पति हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। ये एक कहना चाहिए मेरे हिसाब से तो एक बड़ा रीज़न यही होता है, हो सकता है कि भाई उनका जो मेंटल इलनेस है ना इतना ज़्यादा बढ़ क्यों गया था। आज के समय में कंडीशन इतनी ज़्यादा ख़राब हो गई है दीदी की कि एक एक हफ्ता भर वो पता नहीं कहाँ कहाँ घूमते रहती हैं। लोगों को बोलती हैं कि मेरे घर वाले खाना नहीं दे रहे हैं, खाना दो मुझे, कहीं पैसे मांगना, कहीं खाना मांगना, ऐसे करके। अभी हाल फ़िलहाल में उनको ग्वालियर लेके गए थे, ग्वालियर नहीं हो पंजाब में कोई जगह है, वहाँ पर उनका इलाज कराने के लिए लेके गई थी दीदी, तो अभी ठीक होके आ गई हैं बोलते हैं। तो मेंटल इलनेस किस हद तक हो सकती है वो तो मैं कहना चाहिए आँखों से देख ही चुका हूँ। अब खैर वो तो हमारे परिवार से जुड़ी हुई हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनको कोई पूछ ही नहीं रहा है। एग्जाम्पल के तौर पर आप इस पिक्चर को देख सकते हैं। तो हमें क्या है, एक केयर का एग्जाम्पल सेट करना है, साथ ही साथ हमारा जो माइंड सेट है उसमें शिफ्ट हमको देखने को मिलना चाहिए। हमारे माइंड सेट में हमें शिफ्ट लाना पड़ेगा, परिवर्तन लाना पड़ेगा। परिवर्तन ऐसा कि जो मेंटल इलनेस वाले पीपल हैं, होमलेस वाले पीपल हैं, उनके अधिकारों को हम आगे बढ़ा सकें।
तो दो चीज़ की यहाँ पर चर्चा करी जा रही है। पहले नंबर की बात यह है, हमें एक केयर का model प्रस्तुत करना है। सेकंड नंबर की बात यह है, हम लोगों के जो नॉर्मल लोग हैं उनके दिमाग में जो चीज़ बैठ गई है उनके प्रति ना उसको चेंज करने की ज़रूरत है। वहाँ पर हमें ये चीज़ सोचना है कि कैसे करके हम इन लोगों के अधिकारों को दिलवा सकते हैं, और इसी पर आपको आंसर राइटिंग करना है, समरी लिखना है, या फिर आपको चर्चा इस पर करनी है। ज़्यादातर देखा जाए इस प्रकार के जो लोग हैं जो भटकते रहते हैं, इनको क्या काम किया जाता है, रेस्क्यू के मिशन चलाए जाते हैं, ठीक है। ज़्यादातर क्या काम किया जाता है, इनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर दिया जा रहा है, जैसे कि मेंटल हॉस्पिटल भेज दिए हैं, शेल्टर होम भेज दिए हैं, बेगर्स होम भेज दिए हैं, यहाँ तक कि ऐसे लोगों को तो जेल तक भेज दिया जाता है। अब आप सोच सकते हैं, रेस्क्यू जो मिशन चलाए जा रहे हैं, कहीं हॉस्पिटल भेज दे रहे हैं, कहीं शेल्टर होम भेज दे रहे हैं, ठीक है, कहीं बेगर्स होम भेज दे रहे हैं, और कहीं कहीं तो ऐसा है कि लोग जेल तक चले जाते हैं। तो अभी तक देखा जाए हमने आखिर क्या किया है। यदि हम बात करें पिछले दो दशक पहले की बात करें तो हमने हमेशा से ही प्रायोरिटाइज दिया था शेल्टर्स की, ट्रीटमेंट की, ओवर एजेंसी। हमने कभी भी ये नहीं सोचा कि भाई इनके लिए क्या हम कोई ऐसी एजेंसी बना सकते हैं, ऐसी संस्था बना सकते हैं। चॉइस के ऊपर, प्लेस मेकिंग के ऊपर हमने कभी भी फोकस नहीं किया था। आगे हम बात करते हैं, ये जो होमलेस पर्सन्स रहते हैं ना, क्या-क्या चीज़ का कहना चाहिए, क्या-क्या चीज़ को फेस करते हैं या फिर कैसे करके इनको सहायता मिल पा रही है। ज़्यादातर इनको कोई खाना दे देगा, कोई पानी दे देगा, किसी ने कुछ मिठाई लाया है तो वो दे देगा। मतलब लोकल सपोर्ट सर्किल के माध्यम से ये जो होमलेस पर्सन्स हैं वो अपनी जीविका चला रहे हैं। अब वहीं यदि हम बात करें कि ये लोग आखिर फील क्या-क्या चीज़ करते हैं, तो हमेशा से ही ये ऑपरेशन, स्कैरसिटी, एब्यूज़, साथ ही साथ exposure to inclement weather condition and exacerbation of symptoms associated with psychosis, ठीक है। मतलब जो आदमी पागल नहीं है ना वो भी पागल हो जाएगा। इस प्रकार की चीज़ों को ये लोग फेस करते हैं, ये इस प्रकार की चीज़ों को ये लोग महसूस करते हैं। उत्पीड़न, अभाव, दुर्व्यवहार, खराब मौसम में भी इनको वहीं रहना है, बदबू आ रही है, धूप है, पानी है, कुछ भी हो, खराब मौसम में अपनी तबीयत को ये लोग और ख़राब कर लेते हैं और अपने आप को एकदम दुर्दशा खराब कर डालते हैं।
भारत में कुछ ऐसे प्रयास हैं जिन्होंने कई सारे इस प्रकार की कम्युनिटीज़ को फिर से नॉर्मल लाइफ में लाने में काफ़ी मदद करी है। तो ऐसे कौन-कौन से प्रयास हो सकते हैं? इस मामले में देखा जाए कुछ राज्य सरकारें बेहतर प्रयास कर रही हैं। जैसे कि हम बात करते हैं नेशनल हेल्थ मिशन के साथ में कोलेब्रेशन करके तमिलनाडु डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ है काम कर रहा है, इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ काम कर रहा है, the Banyan, the Azim Premji foundation, local civil society organisation, ये लोग आपस में मिलकर के कुछ कहना चाहिए बेहतर प्रयास कर रहे हैं। इससे फ़ायदा ये होता है कि ये इस प्रकार के जो लोग हैं जिनको कहना चाहिए इमरजेंसी, तुरंत में जिनको कहना चाहिए इमरजेंसी केयर की ज़रूरत है, वो ये लोग पहुंचाने का काम करते हैं। इनको रिकवरी सेंटर तक पहुंचाते हैं within district hospital. This integration serves two purpose. इससे क्या होता है, इससे दो प्रकार का फायदा हो जाता है। पहले नंबर की बात तो ये है कि बहुत बड़े-बड़े सेंटर, ठीक है, बहुत बड़े-बड़े सेंटर में उनको ले जाने की ज़रूरत नहीं है, उनके लिए खोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, जो कि बताता है कि यहाँ पर वास्तव में इसी प्रकार के लोग रहते हैं। पहली चीज़ तो ये है। और इससे भी महत्वपूर्ण बात ये होती है कि ये बड़ी संख्या में लोगों को अधिक तुरंत सेवा प्रोवाइड कर रहे हैं। अंतिम छोर तक जो व्यक्ति बैठा हुआ है उसके एकदम क्लोज जाके देखभाल कर रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ वहाँ दुनिया भर के क्षेत्र में अपनी कहना चाहिए सेवाएं प्रोवाइड कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं कि जो किस प्रकार का ट्रांसफॉर्मेशन हमको चाहिए हमारी पॉलिसीज़ में। अब आप देखिए भारत सरकार की तरफ से कुछ पॉलिसीज़ चलाई जा रही हैं, तो क्या उनमें ट्रांसफॉर्मेशन की हमें ज़रूरत है। सबसे पहले तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि हमारा जो केयर का model है ना, वो बहुत बड़े लेवल पर, बहुत व्यापक लेवल पर नहीं रहे। स्मॉलर यूनिट हमको स्थापित करने की ज़रूरत है। जगह जगह पे स्थापित कर दीजिए ना, उसमें पर्याप्त मात्रा में स्टाफ होना चाहिए, पर्सनल अटेंशन मैंडेट कर दिया जाएगा, ठीक है, कि पर्सनल अटेंशन के ऊपर आपको ज़्यादा फोकस करना है। बेटर मेडिकल केयर होनी चाहिए ताकि एड्रेस किया जा सके comorbidities commonly found among those expose to enduring adversities. ऐसे व्यक्ति जिनको भाई तुरंत मेडिकल उपचार के माध्यम से ठीक किया जा सकता है, तो इसके लिए बेटर मेडिकल केयर की व्यवस्था हमको करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि गरीब है, भिखारी है, पागल है करके बोल बस दिए और उसी हिसाब से उसको सेवाएं भी दे रहे हैं। और नेता लोग अमीर लोगों को एकदम फाइव स्टार वाली सुविधाएं में रखा जा रहा है, एम्स भेजा जा रहा है और इनको डाल दे रहे हैं सरकारी हॉस्पिटल में।
हालांकि देखा जाए हाल फिलहाल में आ, हमको हम जो पॉलिसी बना रहे हैं उनमें काफ़ी परिवर्तन आया है, काफ़ी प्रोग्रेस हुआ है। इसके बावजूद भी देखा जाए ना, अभी भी कुछ ना कुछ डीपर इंगेजमेंट की ज़रूरत है और भी ज़्यादा हमें मजबूती से कमिटमेंट करने की ज़रूरत है, तब जा कर के हम इन सब चीज़ों से लड़ सकते हैं। इसका मतलब ये है हमें क्रिटिकली एग्जामिन करना है कि इनके जो अधिकार हैं इनको भाई मिल क्यों नहीं पा रहे हैं। साथ ही साथ एटीट्यूड एंड सोसाइटी की जो प्रैक्टिसेस है उसके ऊपर हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। जो केयर प्रोफेशनल्स हैं, साथ ही साथ हमें डेवलप करने की ज़रूरत है लीडरशिप को। हमारा जो गवर्नेंस सिस्टम है वो एडेप्टिव होना चाहिए, डायनामिक होना चाहिए, रिफ्लेक्टिव होना चाहिए और ये एड्रेस करेगा जो इनसे जुड़ा हुआ डेलीमास है, जो दिमाग में चीज़ बैठ जाती है ना कि ये ठीक नहीं हो सकता, ये तो हमेशा ऐसा ही रहेगा, ज़िंदगी भर ये ऐसा ही रहेगा। तो हम लोगों के मन में ये सारी चीज़ें जो बैठ गई हैं इसको चेंज करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो इस प्रकार से देखा जाए हमारी क्या कहना चाहिए अप्रोच होना चाहिए। सबसे बड़ी अप्रोच यही है कि भाई हमें कंटिन्यू काम करना है, रेगुलर काम करना पड़ेगा आपको। ऐसा नहीं कि निकल गए हफ्ता पंद्रह दिन के लिए और थोड़ा बहुत काम धाम कर लिए, उनके बारे में सोच विचार कर लिए, थोड़ी सी मेहनत कर लिए, फिर जा कर के बैठ गए। इसके अलावा जो इंडिविजुअल एजेंसी हम बना रहे हैं, कैसे करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पर हम एडमिशन दिला सकते हैं। While the gains of intervention can be significant and the hardship of street life are real, coercive care often yield poor outcome. तो ज़बरदस्ती कोई काम आप मत करिए ना तो उनसे कुछ करवाइए, क्योंकि इसका हमेशा सही कहना चाहिए रिजल्ट बहुत कम मिलेगा या फिर पुअर आउटकम्स हमको देखने को मिलता है। अब आपने देखा होगा इस प्रकार के जो मेंटल हेल्थ इलनेस वाले लोग रहते हैं ना, बोला जा रहा है कि इनको कहाँ पर रह रहे हैं, ये लोग रहते हैं स्टेट साइक साइकियाट्रिक फैसिलिटीज़ में ये लोग रह रहे हैं। एंड लगभग लगभग सैंतीस परसेंट लोग ऐसे हैं जो कि स्टेट साइकियाट्रिक फैसिलिटीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं। अदर केयर होम में other care home experience long term need with a median duration of stay of six years. बोला जाता है कि भाई ऐसा नहीं है कि राज्य सरकारों ने जो चीज़ें खोली हैं ना राज्य सरकारों ने जो संस्थाएँ खोली हैं तो बोला जा रहा है कि इसमें कम से भी कम सैंतीस परसेंट लोगों को दीर्घकालिक ज़रूरत का अनुभव होता है, जो कि लगभग लगभग यहाँ पर छः छः साल तक रहते हैं। उनमें से अधिकांश का बेघर होने का इतिहास है और उन्होंने आमतौर पर पुलिस और न्यायिक हस्तक्षेप के परिणाम स्वरूप इस प्रणाली तक वो पहुँच पाए हैं, नहीं तो वो लोग यहाँ तक पहुँच ही नहीं पाते। अब यदि हम बात करें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की, तो इस मामले में 2017 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया आगे आया था। उसने राज्य सरकारों को बोला था कि आप जो है पुनर्वास के प्रयास करिए, उनके रिहेबिलाइजेशन के लिए प्रयास करिए। साथ ही साथ इस मामले में देखा जाए, भारत सरकार की बात करें तो जो department of empowerment of person with disabilities है, ministry of social justice and empowerment है, इसने फाइल किया था कुछ गाइडलाइन रिहेबिलाइजेशन होम्स के लिए। विश्व लेवल पर बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं कि भाई कैसे करके हम इन लोगों की लाइफ को बेटर बना सकते हैं। ग्लोबली एंड इंडिया की बात करें, लार्ज स्केल हाउसिंग इनिशिएटिव चलाए जा रहे हैं, जैसे कि housing India first and Tarasa. कितनी महत्वपूर्ण ये कहना चाहिए वर्ल्ड लेवल पर प्रयास किए जा रहे हैं। तो ये लोग क्या है, कंप्रहेंसिव सोशल और क्लिनिकल केयर प्रोवाइड कर रहे हैं एंड ये लोग दर्शाते हैं feasibility of such ground breaking options for those with a range of disabilities and clinical need. ये बता रहे हैं कि ऐसे लोगों को क्या चीज़ की ज़रूरत है, इन ये लोग डिसेबल हैं, ये लोग इनको क्लिनिकल नीड हमें देना पड़ेगा। एक और जो प्रयास किया जा रहा है वो प्रयास है होम अगेन प्रोग्राम, ठीक है। तो ये जो होम अगेन प्रोग्राम है, लगभग लगभग 700 लोग फ़ायदा उठा रहे हैं हाउसिंग सपोर्ट का, सोशल केयर का होम अगेन कार्यक्रम के अंतर्गत। ये कोलेबरेटिव है नाइन स्टेट में इंडिया में। इसकी शुरुआत करी गई थी सन 2018 में एज ए रिसर्च ट्रायल के तौर पर, ताकि सपोर्ट किया जा सके जो ग्रांड चैलेंजेस कनाडा है। मतलब सपोर्ट इसको कहाँ से मिल रहा है इस प्रोग्राम को? ग्रांड चैलेंजेस कनाडा से, ठीक है। साथ ही साथ इसने अपनी पार्टनरशिप को बढ़ा लिया है किसके साथ में मिलकर के, रूरल इंडिया सपोर्टिंग ट्रस्ट, ये सब लोग मिलकर के काम कर रहे हैं। होम अगेन में कौन-कौन लोग हो गए? एक तो कनाडा की एक संस्था है ग्रांड चैलेंज, और एक और संस्था है इंडिया की रूरल इंडिया सपोर्टिंग ट्रस्ट। इस प्रकार से देखा जाए ये चीज़ को ना गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु ने भी अडॉप्ट करी है एंड अदर जो स्टेक होल्डर हैं नेशनल लेवल पर वो लोग भी इनसे सीख रहे हैं। अब ऐसे लोग, ठीक है, जिनका ट्रांजिशन हो रहा है कहाँ से, हॉस्पिटल से।
इन, इनमें हमको माइल्ड से लेकर के मॉडरेट डिसेबिलिटीज़ देखने को मिल रही है। तो जो हॉस्टल लाइक को लिविंग फैसिलिटीज़ हैं, ठीक है, जो कि सिंबल है कि भाई हमने इन्हेंस कर दिया है सोशल कैपिटल को, रुपए पैसा हम खर्चा कर रहे हैं, सिक्योरिटी हम इन लोगों को प्रोवाइड कर रहे हैं। तो rather than rehabilitation home may be considered. तो यहाँ पर भी एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है कि थोड़ी बहुत आपने उनको ठीक कर दिया, ठीक है, जैसे हल्के से जो मध्य, मध्यम विकलांगता वाले लोग हैं जो कि हॉस्पिटल से आ रहे हैं, तो इनके लिए पुनर्वास गृहों की बजाय छात्रावास जैसी रहन सहन की जो सुविधा है ना, इनके ऊपर आप विचार कर सकते हैं। मतलब सामाजिक पूंजी आपको लगाना पड़ेगा, आप सेफ्टी इन लोगों को दे रहे हैं, ये चीज़ बताता है। इसके बाद सहायता के जो उपाय किए जा रहे हैं इनको फिर से डिफाइन करने की ज़रूरत है। तो क्या-क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट है इसके ऊपर आप देख सकते हैं। जैसे कि हमें सबसे पहले तो पैटर्न पैटर्नलिस्टिक इंटरवेंशन करना पड़ेगा से टू लाइव लिबर्टरी फोकस्ड स्ट्रेटजी। अब इसके जो शब्द हैं ना ऐसे ऐसे हैं, पैटर्नलिस्टिक इंटरवेंशन से चेंज करना है हमको लिबर्टरी फोकस्ड स्ट्रेटजीज। मतलब ये है कि भाई आप ये कह सकते हैं कि इनको यदि हम केयर कर रहे हैं ना, तो इसमें आप उनको जो है पेरेंट की तरह काम मत करिए, आप उनको आज़ादी दीजिए। इसके अलावा सेकंड नंबर का जो हम काम कर सकते हैं वो ये है कि जैसे आप किसानों को तो आप सालाना छः हज़ार रुपये दे दे रहे हैं, तो इन लोगों को आप नहीं दे सकते हैं क्या? तो मंथली प्रायोरिटी डिसेबिलिटी अलाउंस दिया जा सकता है पंद्रह सौ रुपया का। While modest could serve as critical lifeline for those pushed to margin of social hierarchy. इससे क्या होगा, जो हमारा सोशल हायरार्की सिस्टम में ये लोग एकदम नीचे चल रहे हैं ना, वो थोड़ा सा ऊपर उठने की कोशिश करेंगे। फाइनेंशियल इंक्लूजन इनका बढ़ाना है, इकोनॉमिक एम्पावरमेंट इनको प्रोवाइड करना है। तो सबसे पहले जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स होते हैं, ब्यूरोक्रेटिक समस्याएं होती हैं ना, इनको सॉल्व करने की ज़रूरत है ताकि हम इनका इकोनॉमिकली कहना चाहिए एम्पावरमेंट ला सकें। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा इमेजिनेटिव एंड होलिस्टिक अप्रोच अपनाने की हमें ज़रूरत है। अब आगे बात करें, जैसे कि इन लोगों के केयर की हम बात करें तो जो सोशल केयर है, पोस्ट डिस्चार्ज सपोर्ट है, इसमें हमें ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। तो इन सब चीज़ों को स्ट्रेंथन करना है, इंटीग्रेट करना है डिस्ट्रिक्ट मेंटल हेल्थ प्रोग्राम के अंतर्गत। अब वहीं यदि हम बात करें कुछ इनिशिएटिव्स की, जैसे कि स्टेट क्या काम कर रहे हैं, नॉन स्टेट एक्टर्स क्या-क्या लोग प्रयास कर रहे हैं, तो जो सर्विस इंगेजमेंट है 800 मेंटल हेल्थ सर्विसेज में, 800 मेंटल हेल्थ सर्विस यूज़र्स की हम बात कर रहे हैं।
Who exited the ECRCS over a 3-year period is at 75% post discharge, which is higher than global experience. तो देखिए यहाँ पर बताया जा रहा है कि देखिए हमने यदि इनको किसी संस्थाओं में भर्ती किया है, संस्था में भर्ती किया है, तो 75% लोग क्या है पोस्ट डिस्चार्ज हो जा रहे हैं। कहाँ की बात हम कर रहे हैं? ECRCS की हम बात कर रहे हैं। तो जो ग्लोबल एक्सपीरियंस है उससे कहीं ज़्यादा हम बेहतर काम कर पा रहे हैं। इसके अलावा एडवांसिंग इकोनॉमिक जस्टिस डिमांड की हम बात करें, ठीक है, इकोनॉमिक जस्टिस कैसे करके हम इनको प्रोवाइड कर सकते हैं। बहुत सारे सिस्टमेटिक बैरियर्स होते हैं, ठीक है, जिसके चलते चलते जो मार्जिनलाइज ग्रुप होते हैं ना वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं। इनके लिए हमें ट्रांसफॉर्मेटिव model लेकर के आना है, इनका जो इंक्लूजन है इकोनॉमी में उसको हमें बढ़ाना है। वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन कैसे करके हम बढ़ाएंगे, थॉटफुली फैसिलिटेड, ठीक है, becomes a powerful tool for reappropriating economic space. इसके अलावा जो ट्रेडिशनल एम्प्लॉयमेंट model है एंड जो वोकेशनल ट्रेनिंग इनिशिएटिव्स हैं, ये इन लोगों तक क्यों नहीं पहुंच सकती? सबसे पहले तो भाई मेंटल इलनेस को ठीक करना पड़ेगा, इसके बाद ही जो वोकेशनल ट्रेनिंग है, ट्रेडिशनल एम्प्लॉयमेंट के model हैं, इनके ऊपर आप लागू कर सकते हैं या फिर इनको फ़ायदा दिला सकते हैं। फिर आगे हम बात करते हैं किसकी, समाज की। समाज कैसे करके कोऑपरेशन कर सकता है। अगला जो आर्टिकल हम देखने वाले हैं दोस्तों, ये आर्टिकल हाल फिलहाल में भारत की RESERVATION POLICY में रिफॉर्म से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में देखा जाए पूजा खेड़कर की बात करें, ठीक है, इनके ऊपर आरोप लगाया गया है कि इन्होंने UPSC की जो जॉब हासिल करी थी, IAS की जो पोस्ट हासिल करी थी, उसके लिए इन्होंने फर्जी डॉक्यूमेंट्स बनवाए थे। जैसे कि फर्जी डॉक्यूमेंट्स कैसे हो सकते हैं, अपनी एज को कम ज़्यादा बताना। सेकंड नंबर का सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है वो विकलांगता का सर्टिफिकेट है। बोला जाता है कि पूजा ने कई सारे विकलांगता सर्टिफिकेट बनवाए थे। 2018 और 2021 में अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट सिविल हॉस्पिटल की ओर से जारी दो विकलांग सर्टिफिकेट UPSC को भेजे गए। नियमों के अंतर्गत सर्टिफिकेट के लिए आधार कार्ड जरूरी है, लेकिन पूजा ने सर्टिफिकेट में राशन कार्ड लगाया था। इस प्रकार से कहना चाहिए यहाँ पर, अ, फर्जीवाड़ा होता है। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि ये जो फ्रॉड हो रहा है, ये फ्रॉड कौन सी कमियों के चलते चलते हो जा रहा है।
हाल फिलहाल में हमको जो आंसर राइटिंग करना है उसकी लाइनें कुछ इस प्रकार से होने वाली हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। Puja Khedkar's alleged fraudulent activity should be met with stringent punishment. अब पूजा खेडकर ने जो भी फ्रॉड किया है इसके लिए तो उनको पनिशमेंट मिलेगा ही। This is the solution, not the review of reservation system that provide crucial support to marginalised support. अब आप उसको खाली सजा दे दे रहे हैं और रिजर्वेशन सिस्टम के ऊपर रिव्यू नहीं कर रहे हैं, जो कि क्रूशियल सपोर्ट देता है मार्जिनलाइज्ड ग्रुप को, मार्जिनलाइज्ड पीपल को, गरीब लोगों को, पिछड़े लोगों को। इसलिए आप सज़ा देने की बजाय, सज़ा तो मिलना ही चाहिए यदि किसी ने फ्रॉड किया है तो आपको ध्यान देना पड़ेगा हमारे रिजर्वेशन सिस्टम जो चल रहा है उसके ऊपर आपको रिव्यू करने की ज़रूरत है। तो हाल फिलहाल में देखा जाए ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रही हैं। इन्होंने faked disability and caste certificate बनवाया था, ठीक है, ताकि ये फ़ायदा उठा सकें। हाल फिलहाल में जो रिसेंट कंट्रोवर्सी है जिसमें इन्वॉल्व रही हैं पूजा खेड़कर, इनके ऊपर आरोप लगाया जाता है कि उन्होंने fake disability and caste certificate बनवाया था ताकि बेनिफिट का फ़ायदा ले सकें। यहीं से रिजर्वेशन को लेकर के, मतलब जो विकलांगता, विकलांग लोगों के लिए रिजर्वेशन है ना, उससे रिलेटेड कहना चाहिए मुद्दा उठ करके खड़ा होता है। तो जो पी डब्ल्यू डी एस होते हैं, फिजिकली है ना हैंडीकैप्ड जो लोग रहते हैं, फिजिकली डिसेबल्ड पीपल जिनको बोला जाता है, तो इनको रिजर्वेशन देती है सरकार ताकि ये जो पिछड़े हुए लोग हैं ये भी हम लोगों की बराबरी कर सकें। इसलिए सरकार विकलांग लोगों को रिजर्वेशन देने का काम करती है। अब हाल फिलहाल में देखा जाए ना, पी डब्ल्यू डी के रिजर्वेशन को लेकर के कि भाई इसमें कुछ सुधार की ज़रूरत है, रिव्यू की ज़रूरत है, इसकी समीक्षा होनी चाहिए। ये मुद्दा तब और गर्मा गया था जब नीति आयोग के पूर्व मुख्य कार्यकारी अधिकारी ने ट्वीट किया था कि दिव्यांगजनों के लिए आरक्षण की समीक्षा की जानी चाहिए। हालांकि बाद में उन्होंने क्लियर कर दिया था कि वे केवल मानसिक विकलांगता की बात कर रहे थे। इससे क्या होता है, इससे फिर उन्होंने गैप पैदा कर दिया शारीरिक और मानसिक विकलांगता के बीच। जबर जबरदस्ती कहना चाहिए एक खाई यहाँ पर खड़ी हो गई। कुल मिलाकर के देखा जाए उन्होंने जो बात कही थी अन्य सिविल सेवकों की इसी तरह की टिप्पणियों के साथ विकलांगता और आरक्षण नीतियों के प्रति समाज के दृष्टिकोण के बारे में चिंताजनक क्वेश्चन उठ उठ करके खड़ा होता है यहाँ से।
अब आगे चलते हैं और हम देखते हैं डीप रूटेड एबलिज्म। फिजिकली जो डिसेबल्ड पीपल होते हैं वो बहुत सारे बैरियर्स को फेस करते हैं, तब जा कर के सोसाइटी में इनका पार्टिसिपेशन हो पाता है, वर्कफोर्स तक पहुँच पाते हैं ये लोग। जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चरल चैलेंजेस बहुत सारे हैं, एजुकेशन सिस्टम एंड एग्ज़ाम का जो करिकुलम रहता है एंड जो फॉर्मेट्स रहता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है हमारे लिए काफ़ी आसान रहती हैं, लेकिन विकलांग लोगों के लिए सारी चीज़ें कठिन हो जाती हैं। एक तो मानसिक तौर पर एक ये लोग कमज़ोर रहते हैं, ठीक है, मन में हमेशा से यही रहता है कि मैं ऐसा हूँ और सब लोग वैसे हैं, मैं ये नहीं कर सकता, वो लोग वो कर सकते हैं। सरकार इसके लिए रिजर्वेशन की पॉलिसीज़ लेकर के आती है ताकि विकलांग लोगों को, दिव्यांग लोगों को हम इक्विटेबल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड कर सकें। हालाँकि कुछ-कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस प्रकार के बेनिफिट का गलत इस्तेमाल करते हैं, ठीक। हालाँकि इस चीज़ को आप बहुत ब्रॉडर पर्सपेक्ट पर नहीं ले सकते हैं, ठीक है, एंड आप ये नहीं कह सकते हैं कि इस प्रकार की जो पॉलिसीज़ हैं इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होनी चाहिए। विकलांग लोग कंटिन्यू बहुत सारे चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं, जैसे कि चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट के सेक्टर में हो, और ये चीज़ें बहुत कम ही हाईलाइट हो पाती हैं। वहीं यदि हम बात करें छिहत्तरवें नंबर का जो नेशनल सैंपल सर्वे कंडक्ट कराया गया था 2018 में, इसमें ये बात पता चला है कि मात्र 23.8% जो विकलांग लोग हैं वो अभी कहना चाहिए अपनी रोजी रोटी कमा पा रहे हैं। कितने लोग? 23.8% लोग। बाकी के 70% लोग क्या है, बेरोजगार हैं या तो फिर किसी के ऊपर डिपेंड है। जहाँ पर हम देखते हैं कि जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है नेशनल लेवल पर वो कितना है, 50.2% है, ठीक है, वहीं सेम ईयर की ही हम बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें किस कारण से हो सकती हैं? इसका मतलब ये है एजुकेशन उतनी ज़्यादा एक्सेसिबल नहीं है। एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम बात करें, कुछ-कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको ना दिखाई देता है ना जिनको सुनाई देता है, ठीक है। अब किसी को सुनाई देता है तो किसी को दिखाई नहीं देता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि उनको चलने में दिक्कत जाती है, कैसे करके उनको स्कूल पहुंचाया जाएगा, ये क्वेश्चन यहाँ पर खड़ा हो जाता है। उनके लिए उस प्रकार से टॉयलेट बाथरूम की व्यवस्था है कि नहीं, पीने की पानी की व्यवस्था है कि नहीं, ये सारी बातें आ जाती हैं।
और सबसे बड़ी बात तो ये रहती है कि जो स्टिग्मा है एंड बायसेस है, ये बहुत ज़्यादा इनको प्रभावित करता है। अब जहाँ पर ये लोग काम कर रहे हैं ना, तो रीजनेबल एकोमोडेशन की व्यवस्था होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो इस प्रकार से ये जो स्ट्रक्चरल इश्यूज रहते हैं इनको बहुत कम ही पॉइंट आउट किया जाता है, ठीक है, by the same individual who question the validity of affirmative action provided to PWDs। तो इस प्रकार के जो मुद्दे रहते हैं ना, बहुत कम उठाए जाते हैं लोगों के द्वारा। अब आप देखेंगे ना कि कई कई हम ऐसे एग्जाम्पल देखते हैं जहाँ पर लोग स्ट्रगल किए हैं, जैसे कि कार्तिक कंसल की बात करें, ठीक है, जो कि बुरी तरह से मस्कुलर डिस्ट्रॉफी से प्रभावित हैं। इनको सर्विस अलॉट नहीं करी गई थी। इन्होंने यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के सिविल सर्विस एग्जाम को फोर टाइम्स क्या किए, क्लियर किया। इसके बावजूद भी इनको कहना चाहिए पोस्ट नहीं मिल पाई है। क्या करेगा बेचारा। वहीं यदि हम बात करें एक और एग्जाम्पल की बात करें, जैसे ईरा सिंघल की हम बात करते हैं, ठीक है, ईरा सिंघल को सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ट्रिब्यूनल जाना पड़ा था, तब जाकर के वो सिक्योर कर पाई थी उनकी राइटफुल पोस्टिंग को, ठीक है, जबकि उन्होंने सिक्योर किया था first rank civil service exam में। इतनी ज़्यादा इनको लड़ाई लड़ना पड़ता है तब जा कर के ये लोग जॉब हासिल कर पा रहे हैं UPSC के। और वहीं जो लोग फर्जी काम कर रहे हैं ना, वो लोग आसानी से कहना चाहिए प्राप्त कर लेते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कहना चाहिए कुछ मेजरमेंट या फिर कुछ कुछ सुनवाई हुई है, इसके ऊपर यहाँ पर हम चर्चा कर लेते हैं। विकास कुमार वर्सेस UPSC 2021 का ये केस है। यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने एड्रेस किया था कि जो मिसयूज है, ठीक है, विकास कुमार वर्सेस UPSC, आर्गुमेंट ये दिया गया था कि ये जो पीडब्ल्यूडीज होते हैं, if allowed to choose their scribes and if their disability percentage is less than 40% might misuse this provision. बोला जा रहा है कि देखिए, यदि दिव्यांगजनों को अपना कहना चाहिए काम करने की, लेखन करने की अनुमति दी जाती है और उनकी विकलांगता का परसेंटेज 40% से कम है, तो वे इस प्रावधान का दुरुपयोग कर सकते हैं। अब कुछ कुछ लोग रहते हैं ना कि कुछ लोग लिख भी नहीं पाते हैं, लेकिन यदि 40% से उनकी विकलांगता कम है ना, तो फिर यहाँ पर मिसयूज हो सकता है, ऐसी संभावना व्यक्त करी गई। अब न्यायालय ने इसका प्रतिवाद करते हुए कहा था, यदि कुछ घटनाएँ प्रकाश में आ भी रही हैं, ठीक है, और परीक्षा में नकल करने के लिए इसका मिसयूज़ हो रहा है तो सामान्य रिजल्ट ऐसे छात्रों के विरुद्ध उचित कार्यवाही करी जाएगी। जो भी रिजल्ट आया है, पता यदि चल गया कि भाई यहाँ पर नकल हुई है तो इनके खिलाफ में हम कार्यवाही करेंगे। इसका मतलब तो ये नहीं है कि आप जो है डिफरेंट ड्रेस कोड दे दें, ठीक है। That is so uncomfortable that many compete student find it hard to sit in it for the entire duration of exam and perform the best of their ability. अब हम बात करते हैं हमारा जो सर्टिफिकेशन सिस्टम है उसमें क्या-क्या कमियां हैं। इंडिया का जो सर्टिफिकेशन सिस्टम बनाया गया है जिसके माध्यम से विकलांग लोगों को प्रमाण पत्र जारी किए जाते हैं, इसमें सिग्निफिकेंट फ्लॉज हमको देखने को मिल रहे हैं। इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो जो प्रैक्टिस है जिसके माध्यम से क्वांटिफाई किया जाता है डिसेबिलिटीज़ को, बताया जा रहा है कि भाई डिसेबिलिटी कैसे करके बढ़ते जा रही है, तो जो परसेंटेज है ना वो आउटडेटेड है and not supported by the United Nations Convention on the Rights of Person with Disabilities. Disability को भारत में परसेंटेज के हिसाब से बताया जाता है, कह देते हैं कि 40% से ज़्यादा है, 45% है, लेकिन ये जो चीज़ है काफ़ी आउटडेटेड हो चुकी है और United Nations Convention on the Rights of Person with Disabilities के द्वारा इसको सपोर्ट नहीं किया जाता है। UPSC में प्रमाण पत्र कैसे जारी किए जाते हैं, तो देखिए UPSC एक separate and independent disability assessment तैयार करता है, ठीक है, एंड यहीं से कहना चाहिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट सर्टिफिकेशन की जो प्रोसेस है वो होती है। सर्टिफिकेशन गवर्नमेंट ने किसी बच्चे को दिया है, इसके बाद डिसेबिलिटी का असेसमेंट UPSC के द्वारा किया जाता है। This gives rise to possibility of two sets of assessment yielding contradictory result. मतलब ये हो गया कि एक चीज़ ये बोली जा रही है, एक तो UPSC कर रहा है और दूसरा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, दो दो लोग मिलकर के सर्टिफिकेशन का काम कर रहे हैं। तो यहीं से फिर क्या है ना, चीज़ें गड़बड़ होना चालू कर देती हैं। अब एक जो एडिशनल चैलेंजेस है वो है lack of specialist to evaluate various disabilities. अलग-अलग किस्म की डिसेबिलिटी को वेरीफाई करने के लिए हमारे पास में स्पेशलिस्ट की कमी है। आगे स्टेट के द्वारा काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड असेसमेंट गाइडलाइन जारी किए जाते हैं, ठीक है। ये ज़्यादातर ज़्यादातर चीज़ें ना अनरियलिस्टिक रहते हैं डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लेवल पर, which are constant in the term of both infrastructure and resources, जो कि ज़्यादातर इंफ्रास्ट्रक्चर और रिसोर्सेज पर बेस्ड होते हैं। अब जैसे हम साइकोसोशल डिसेबिलिटीज़ की बात करें, ठीक है, मानसिक तौर पर कोई व्यक्ति कहना चाहिए डिसेबल्ड है, इसका जो असेसमेंट है और भी ज़्यादा रिलेटिवली सब्जेक्टिव होना चाहिए। इसको आप कैसे करके असेसमेंट करते हैं? Outdated I D S I D E S के माध्यम से। I D E S मतलब क्या होता है? Indian disability evaluation and assessment scale. बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है जो टेस्ट होते हैं ना वो कंडक्ट नहीं कराए जाते हैं। अब ऐसे व्यक्ति जो कि कहना चाहिए दिखाई नहीं देता है जिनको, तो जो हिडन और लेस अपारेंट डिसेबिलिटीज़ हैं such as blood disorder often face rejection because they do not look disabled. बहुत सारे डिसेबिलिटीज़ ऐसी हैं जिनको रिजेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि वो लोग क्या है विकलांग के जैसे दिखाई नहीं देते हैं। अगली जो न्यूज़ यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये पेरिस ओलंपिक्स 2024 से रिलेटेड है। अभी हाल फिलहाल में देखा जाए तो ये पिक्चर जो आप देख रहे हैं ना, भारत ने कहना चाहिए पहला मेडल जीता है, वो भी क्या जीता है भारत ने, ब्रॉन्ज जीता है। तो मनु ने इतिहास रचा है इंडिया के medal hunt में। 22 साल की जो मनु है, इन्होंने पहला इंडिया, ये पहली इंडियन वुमेन शूटर बन गई हैं जिन्होंने ओलंपिक पोडियम जीता है as she wins medal in the 10 metre air rifle pistol event. She will now compete in 10 metre pistol mixed team and 25 metre pistol event. तो अभी 10 मीटर मिक्स में खेलेंगी, इसके बाद 25 मीटर के पिस्टल इवेंट में ये पार्टिसिपेट करेंगी। पेरिस ओलंपिक्स की यदि हम बात करें तो डेट रखी गई है 26 जुलाई से लेकर के 11 अगस्त तक ये चलेंगे, ठीक है। इसकी ओपनिंग सेरेमनी 26 जुलाई को थी, क्लोजिंग सेरेमनी 11 अगस्त 2024 को। टोटल नंबर ऑफ स्पोर्ट्स की यदि हम बात करें तो 32 स्पोर्ट्स इसमें पार्टिसिपेशन हो रहा है, 32 स्पोर्ट्स का। इवेंट की यदि हम बात करें तो लगभग लगभग 329 इवेंट्स का यहाँ पर आयोजन किया जाना है। और किस जगह पे हो रहा है ये, ये देखिए अलग-अलग लोकेशन में हो रहा है पेरिस में एंड इससे रिलेटेड जो सराउंडिंग एरियाज हैं वहाँ पर, जैसे कि Stade de France and Champs Elysees.
भारत की तरफ से कुछ महत्वपूर्ण खिलाड़ी प्रस्तुत हुए हैं, जैसे कि नीरज चोपड़ा जेवलिन थ्रो में, पीवी संधू बैडमिंटन के लिए एंड निखत जरीन बॉक्सिंग के लिए। वहीं यदि हम बात करें शूटिंग में सबसे ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट किए हैं, अभी तक जितने भी गए हैं उनमें सबसे ज़्यादा, जैसे कि 11 लोगों को हम भेजे हैं। अब हम बात करते हैं, देखिए पेरिस की यदि हम बात करें ना तो पेरिस ने अभी तक तीन बार, ये तीसरी बार है कहना चाहिए, तो थर्ड टाइम इस बार वो इसका आयोजन कर रहा है। जैसे कि 1900 में किया था, फिर 1924 में किया था और इस बार 2024 में आयोजन कर रहा है। अगला जो न्यूज़ का आर्टिकल हम देखने वाले हैं दोस्तों, ये हाल फिलहाल में बजट में सरकार की तरफ से जिक्र किया जाता है एक स्कीम का, जिसमें बोला गया है कि सरकार एम्प्लॉयमेंट एंड स्किलिंग प्रोवाइड करेगी। लास्ट वीक के बजट में इस चीज़ का उल्लेख किया जाता है इस फाइनेंशियल ईयर में। इसमें इंटर्नशिप के प्रोग्राम रखे गए हैं। इंटर्नशिप एक प्रकार से कहना चाहिए अप्रेंटिस है या फिर आपको ट्रेनिंग दी जाएगी काम की। एक करोड़ लोगों को 500 टॉप कंपनीज में कहना चाहिए इंटर्नशिप या फिर अप्रेंटिस या फिर एक, एक साल की ट्रेनिंग दी जाएगी। एंड अभी इसका जो डिज़ाइन है, डिटेल है ना, इस पर आ, काम करना बाकी है, ऐसा फाइनेंस सेक्रेटरी टीवी Somanathan का कहना है। हम ये एक्सपेक्ट करते हैं ये जो स्कीम है, ठीक है, इस फाइनेंशियल ईयर में चालू हो जाएंगी। एंड हम लोगों ने ट्राई किया है to make sure coverage of employment link incentive scheme. हम क्या सोचे हैं कि जो एम्प्लॉयमेंट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है उसको इसके साथ में कहना चाहिए जोड़ करके देखेंगे जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। हम कभी भी इसको टेक्नोलॉजिकल बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे कि स्कीम ए एंड सी की बात करें वो सब इंडस्ट्री के लिए है, एंड स्कीम बी की बात करें तो ये मैन्युफैक्चरिंग जॉब्स के लिए रहेगी, ऐसा कहना है Somanathan का। इसके अलावा उन्होंने ये भी बोला है कि भाई जो डिसीजन है कि हम इंसेंटिवाइज करेंगे hiring for first timer with a salary limit of एक lakh per month was aimed at keeping the scheme sector neutral, sorry neutral. तो एक चीज़ और यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो फर्स्ट टाइमर्स हैं, जो पहली बार एंटर कर रहे हैं, तो इनको इंसेंटिवाइज प्रोवाइड किया जाएगा।
और सैलरी की जो लिमिट रहेगी वो एक लाख पर मंथ रहेगी। अब ये जो सैलरी है किस प्रकार से दे रहा है, क्या कर रहा है, अभी इसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, क्योंकि बजट में तो खाली बोला गया था कि पाँच हज़ार रुपया महीने का देंगे, आप कंपनी में काम करेंगे और आपको पाँच हज़ार रुपये मिलेगा और आप जो सीखना है जिस क्षेत्र में भी आप कंपनी के भीतर में आपको जहाँ डाल दें वो काम आपको सीखने को मिलेगा। अब इनका कहना है कि देखिए मैं एग्री करता हूँ कि जो एक लाख रुपया है ना काफ़ी ज़्यादा होता है, but it is not so if you are trying to cover the hiring of people with sophisticated skill और नॉलेज ऑफ एआई। लेकिन आप सोचिए कि यदि इतना पैसा खर्चा भी हो जाता है और लोगों को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड काम करने को मिल जा रहा है या फिर वो लोग सीख पा रहे हैं, ठीक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाएगा। ये जो स्कीम है ये न्यू जॉब जनरेट करेगी अलग-अलग ऐसे एरियाज़ में, ठीक है, जहाँ पर एआई का इस्तेमाल हो रहा है।